सराफा बजार में चांदी की कीमतें आस्मान छू रही है आस्मान छू रही चांदी की कीमतों का असर अब 400 साल पूराने गुलाबी मीनाकारी के कार्यगरों पर देखने को मिला है हाल ये है कि ओर्डर के बाद भी माल डंप पड़े हैं और लोग फिलाल चांदी के भाव के गिड़ने का इंतजार कर रहे हैं करियरों का मानना है कि शुरुवात में ओर्डर तो मिले लेकिन अब माल की सप्लाई ठप हो गई है गुलाबी मीनाकारी से जुड़े नेशनल एवडी रमेश कुमार विश्वकर्मा ने बताया कि बीते दो महीने से चांदी के भाव लगातार बढ़ रहा हैं अपरायल और मई के महीने में इसके किमतों में 10 से 12 हजार रुपे तक का उच्छाल आया है शुरवाती समय में उच्छाल के बाद भी ओर्डर मिल लेता है लेकिन अब सब कुछ थम सा गया है पुराने ओर्डर के माल भी लेने से लोग कतरा रहा है वहीं दूसरी तरफ अब नए ओर्डर के लिए भी इंटरेजार करना पड़ा है बताते चले कि मुगलों के समय के इस खुपसवत आर्ट के फैन देश ही नहीं बलकि दुनिया के अलग-अलग हिस्सों में है लेकिन फिलाल चांदी के बड़ती कीमतों के कारण गुलाबी मीनाकारी का रंग फीका पड़ता दिखाई दे रहा है जि जब से आज 40-45 दिन से जब से चांदी के बाअफ बढ़ना सुरु हुए तो आर्टर तो मेरे पास बहुत पे कुमर के आज भी कस्टमर के पास जो आर्टर है ह्मारे पास लगभनोगे। लेकिन कस्टमर पेमेंट इसलिए नहीं कर पा रहा है समय कि चांदी की जो खीमत कितना प्रभावित होगा होगा है इस समय तो साट परशेंट कस्टमर को पेमेंट करना ही नहीं चाहा रहा है सिर्फ आटर दे करके रुखा हुआ है बात करें एक मेने पहले चान्दी कीमत में और अब में कितना फर्क आ गया है इस कारण से कॉस्टमर इस समय रुका हुआ है और अडर मेरे पास है लेकिन इस समय पेमेंट नहीं कर रहा है लोग पहले भाव घटने का अन्दिशा है कि भाव घट जाए तो मैं पेमेंट करूं